हितेश जी आपके पास आ रहा हूँ इसलिए क्योंकि इसके कानूनी पक्षिन आपसे समझ लें आला कि मैं अपनी बार पताते हैं जो मैयूर जी कह रहा हैं कि वो नहीं चाहेंगे लेकिन मेरे साब से राहूल गांधी दोनों में विन-विन सिचुएशन में हैं उनको अगर वो नहीं नहीं लाते हैं तब ढूरा फायदा है उनको लेलाते हैं तब ढूल कर रहा हूं एस praising में उसकी लिगलिटी में नहीं जा रहा हूं उसमें उनका दोनों तरह से उनका फाइदा ही फाइदा है मैं थोड़ा आप से यह समझना जा रहा था इतेश भाई आपने उसको बिल्कुल माइनूटली आप इस और को ठीक से फॉलो कर रहा है आपने बहुत से कानूनी पक्ष बताये थे जब आप से पहले बात हुई थी मुझे य हाई कोड के बारे में कहा रहे है इतना लंबा लंबा आप लिखा आप मुझे ऐसा लगता है कि सुप्रीम कोड जो सबसे बड़ा सरोच ने आल है वो कुछी को यह तो थोड़ी कहेगा कि उठक बटक करो भई आप अगर मैं घर में मैं स्कूल में कुछ करता तो मेरे टीचर मुझे उठक बटक करवाते या मुझे कहते कि मैं दो चक्कल लगा कि हो किसी भी कोड के लिए इतना कह देना ही कि आप क्या कर रहा है यह यह पूरी तरह से टिपड़ी नहीं है यह उस व्यवस्था को भी बता रहा है जो गुजरात में चल रही है थोड़ा मैं इसके कानू कानूनी पक्षमेंट अब कानूनी रूप से मुकदमा तो चलेगा वो अपना टाइम लेगा आपको कानूनी रूप से आज क्या इस्थपी है फ़ड़ा कानूनी पक्षम जा दे यह हितेश वाई सर हमने शायद इस दिन यह डिसक्वालिफिकेशन हुआ था जिस दिन कन्विक्षन हुआ था तब भी हम बैठे थे इस बात के चर्चा करने के लिए कि यह सब क्या हो गया और अब क्या होने वाला है और मैंने उस दिन जो चीज़ कही थी सर प्रिसाइसली आज वही कुछ सा साइन होने चाहिए थे आज जज्मेंट में भी ऑन्रेबल सुप्रीम कोट ने यह कहा है कि अडे ले सर वूड आव नॉट लेट टू दिस सिटुएशन एक दिन भी अगर कम होता तो सर यह मैक्जिमम क्योंकि ट्राइल कोट में मैजिस्टेट बैठ रहे हैं वो भी यह जो म कि एक पॉलिटिकल केस में जब वो कन्विक्शन कर रहे हैं तो बेस्ट उनको वो प्रो एन कॉंस बहुत ही ज़्यादा समझना भी पड़ेगा क्या अगर मैक्जिमम पनिश्मेंट देना है तो बेस क्या बनाया था जिसको लेकर आज यह टिपनी हुई है जो चीज इवन ए एक्जिमम पनिश्मेंट वो ता राफेल मामला जो जो कमेंट की गई थी पर वो तो करना टका का यह जो विवादित बयान है उसके बाद का इंसिडेंट है वो तो आप कोई अगर मैं आज मैं मैंने एक मर्डर किया है और उसके बाद मैं उसमें दूसरा मर्डर करता हूं पहले में क्या हुआ है क्या नहीं उसका सेकंड सेकंड के रिजल को लेकर पहले कैसे डिसाइड कर सकते हैं तो क्योंकि इट वास्माट रिवर्सेबल आज कुछ यही चीज का संग्यान लेते हुए यह टिपनी हुई है मतलब कही न कहीं चूप हुई है नीचे की तीन कोटों से पहला जो ट्रायल कोट ने मैक्सिमम पनिश्मेंट दिया और वुस पनिश्मेंट के को जब चैलेंज किया गया है आज जो आपने मुझे पूछा कि अब पर सब्सक्राइब करते हुए रिप्रेजेंटेशन और पिपल्स एक के तहट इमिज यह डिस्क्वालिफाइब कर दिये गए आज कहीं ना कहीं यह जब स्टे की बात चली तो कॉंग्रेस के ही जो पक्स से जुड़े हुए थे जो अब एमेले हैं हर्दिक पटेल बीजेपी में से जो पहले नरेंद्र मोधी को बाजपा को पहुत गालियां दिया करते थे अब जब वो इसमें बीजेपी में आ गए तो उनके उपर भी आइडेंटिकली दो साल का कन्विक्शन का ओर्डर था और जो स्टे किया गया है तो वो के लिए इस भी सामने रखा गया देखिए अगर नयाई की बात होती है नय प्रणाली की बात होती है तो यह नयाइब शाहे कोई अभी नेता के लिए हो या कोई राश्य कक्षा के नेता के लिए एक समान न्याय होगा तो ही लोगों को भरोसा रहेगा न्याय व्यवस्ता पर यह बहुत बड़ी चीज है और आज की तरीक में सही माहिने में जो चिंता का विशह है हम सब के लिए पूरे देश के लिए वो यही है कि क्या इस तरह की पर जुडीचरी इस एट अस्टेक क्योंकि जुडीचरी को किसी न किसी तरह से गुम्रा करो जुडीचरी पर किसी न किसी तरह से दबाव बनाया जाए वह जो मिजगैड करके जिस तरह की सिचुएशन्स खड़ी हो रही है जैसे मैं आपने अभी शुरुवात में ही जो आपन कि जो इलेक्ट्रोनिक एविडेंस रेकॉर्ड पर आया है वो परियापत नहीं है उसको हम प्रूंड नहीं कर पाए है और लोवर कोट जो मैटर जज्जमेंट पे थी उन्होंने उस दिन हाई को मिजगैड किया था एक MLA होते हुए ही मिजगैड हाई कोड और उन्होंने य बढ़ जो नहीं होना था हाँ हां और रिजर्व था और उन्होंने हाई कोमिजगैड किया और उन्होंने वहां से स्टे लिया यह बोल कर दो मैजिस्ट्रेट इस नौट ग्रांटिंग अस एड्जोन्मेंट और इसलिए हुनरेबल हाई कोड ने स्टे किया इसके बाद सर तिल February 23 और February 23 में फिर वो वापस जाते हैं High Court और ये कहते हैं now sufficient evidence as common record सर ये दोगलापन मतलब ये खिलवाड है जुडी शरी के साथ जुडी शरी के साथ जिस तरह का खिलवाड इस case में हुआ है सर मैं आपको अभी भी उस दिन की सर मैंने ये कहा था कि ये मामला जब हाई कोट या सुप्रीम कोट में जब जाएगा तब ये टिक टिकने वाली चीज नहीं है कि ये किसी माम ये केस एक ऐसा केस है कि जब ये सारी चीज़े सेशन्स कोट हाई कोट के समख्ज रखी जाएगी वाइल डिसाइडिंग दे एक्चॉल अपिल और मेरिट अभी जो ड्रायल कोट ने जो वर्डिक दिया है वह वर्डिक चैलेंज है सेशन्स कोट के समख्ज अभी सेशन्स कोट अब उसके एविडेंस को देखेगी लेकिन जो पूरा मामला जो पूरी बहस अभी तक चली थी वह थी स्टे आफ कंविक्शन को लेकर जो ती कंविक्शन पर स्टे नहीं था उसी लिए सस्पेंशन जो उनको जो डिस्क्वालिफाई भी किया गया एज़ा सांसद भवन से निकालने का जो एक पैत्रा था उसमें कहीं न कहीं सरकार सफल रही पूर्णेश मोधी सफल रहे लेकिन जो मिश्चिव जुडिशरी के साथ खेली गई है सर वो रेकॉर्ड पर है और जिस दिन भी ये मिश्चिव आज नहीं तो कल जब एपेलट कोट के सामने रखी जाएगी क्या हुआ था क्योंकि खूद कंप्लेनेंट यह मान कर चल रहे थे कि एविडेंस परियाप्त नहीं है और वो परियाप्त एविडेंस नहीं है उन्होंने यह स्टेट्मेंट हाइपोर्ट के समख्ष किया था नो एडिशनल एविडेंस एस कमोन रेकॉर्ड इन वनियर एक साल में जब कोई नया एविडेंस नहीं आया रेकॉर्ड पर और फिर आपको यह अलगी बयान क कर रहे हो यह सर बहुत वीक है तो सस्टेन दिस कन्विक्षन आने वाले दिनों में यह जो एटलिस यह जो आने वाले दिनों में हम लोगों को एक शंका होने लगी थी कि क्या जुडिशरी से अब कोई जाधा अपेक्षा रख सकते हैं आम लोग आम इंसान कही न कहीं अब जुडिशरी की जो बात है वो कही न कहीं लोगों का विश्वास आज बरकरार होगा होगा आने वाले दिनों में मैरिट्स पर जो ना हो लेकिन जो अन्रेबल सुप्रीम कोट ने आज कहा कि यह सिव राउल गांधी की बात नहीं है यह बात है उस कंस्टिट्वेंसी की उस इलेक्ट्रोट की जिसका रिप्रेजेंटेशन आज की तारिक में वहाँ पे नहीं हो पा रहा है यह मेन बज़ा रही है आज जो अन्रेबल सुप्रीम कोट ने कहा कि रिप्रेजेंटेशन इस वेरी इंपोर्टन इन पार्लामेंट और यह सब देखते हुए बेशक अब आने वाले दिनों में जो कुछ होगा लेकिन बीजेपी जो जैसे हमने पहले आगे आगे की बहस में कहा था आज में एक बाद फिर दो रहा हूंगा कि बीजेपी इस पूरे मामले में जिस तरह से लड़ रही है वो खुद आज राहूल गांधी को अपने उसका जो कद था उसका से बढ़ा करने में इसमें कहीं भी नाहीं मूदी कम्यूनिटी का हुआ है नाहीं डिपेमेशन प्रधान मंत्री जी का हुआ है क्योंकि उनका तो बीजेपी का ग्राफ और उनके चाने वालों ग्राफ उनके हिसाब से वो जो बोलते हैं वो बढ़ा है वो डिफर्म हुआ ही नहीं है चुकि वो ग्राफ कम नहीं हुआ है चाने वालों की फाबंदी बढ़ गई है तो जहां चाने वालों की फाबंदी बढ़ती है वाँ डिफोर्मेशन हो ही नहीं सकता सर इंट्रेक्ट देश में देश में नहीं दु तो हर कोई मोधी सुनकर उनको मान संबन देता है कि आप गुजरात से हो आप मोधी की दुनिया से हो करके उनका मान संबन बढ़ता है तो अगर आप तरफ यह बात बोलते हो तो यह दूसरी तरफ डिफेम वाली बात सर सस्टेन नहीं होगी और इसी दिये आज वाज़पाने और पुरनेश मोधी ने राहूल गांदी के सामने जो यह बेबुनियाद जंग चला रहे थे उसमें जो बैक फूट पर आना पड़ा है आज उनको यह बैक फूट पर आने की वज़े से आने वाले दिनों में जब कभी यह वापस राहूल गांदी संसत में जाएंगे और ज जाएंगे तो वह देखने वाली चीज होगी कि वह किस तरह अब परिस्टे को देखने जी मुझे आपसे दो चुकी फ्रेश्ट थोड़े लीगल है मैं आपसे समलों एक तो जो सुप्रीम कोट ने भी कहा है कि उन जो जनता वाइनाट की है उसका रिप्रेजेंटेशन नही तो क्या इसका कोई कानूनी पक्ष हो सकता है कि वह उसके लिए भी इनके पास कोट में जाओं और क्रेंग साब यह हुआ है इसका को करिए दूसरा मैं दर्शुकों को भी बता दू और आपकी भी राय ले लूँ आज एक और महतपूर वह आया है दिल्ली हाई कोट में जो इंडिया गड़ बंदन मरा है उसके अगेंज जो लोग गए थे दिल्ली हाई कोट में किसको इस्टे करिए और यह बंद करिए दिल्ली हाई कोट में इशू नोटिस कर दिया है विपक्ष को कहा है कि मैं बताईया आपचा नाम और 31 अक्टूबर की डेट लगाई है इन लो थोड़े खराब यह भी चल रहे हैं कि सुप्रीम कोट ने परसों मणीपुर के डीजी साहब को तलब किया हुआ है उस मंडे को दिल्ली में तो डीजी साहब कुछ नहीं देंगे तो उनसे वह बंगा गया है कि साड़े 6,000 FIR का क्रमबद करके दो कि कितनी FIR होई कितने में जा बाद आएंगे उससे मुश्किल तो बढ़ेंगे BJP कि ऐसा मुझे लगता है पहले तो आप यह जो नोशनल लॉस है विकोज यह टेक्निकल था तो उस नोशनल लॉस को लेकर एक कोट के ओडर से लेकर रिप्रेजेंटेशन आफ पिट्पल्स एक में जो प्रवधान थे उसका इस्तमाल करते हुए यह सब कार्यवाई हुई है अब इसके आगे की जो अब उनको यह डिस्कॉलिफिकेशन का जो रिमूवल पॉर्शन है वो रिमूवल के जो पावर्स है न वो डिप्रेजेंटेशन आफ पिपल्स एक के इसेक्शन 11 में यह कहा है कि इलेक्शन कमिशन इसके उपर निनना लेगा तो अब यह जब भी जज्जमेंट इनके पास कॉपी आती है वो एक जज्जमेंट की कॉपी के साथ उनको एक एप्लिकेशन चाहिए मूव करना पड़ेगा इलेक्शन कमिशन को तू रिमूव डिस्क्वालिफिकेशन ओन सो औन सो ग्राउंट इन विव ऑफ दे सुप्रीम को जज्जमेंट अब मैं जो जैसे अभी राजेश जी भी बता रहे थे और हमारे देश की अभी जो वहवस्ता चल रही है वो यही है कि जब तक एक नौड नहीं आएगा पीम की तरफ से कि हां भाई यह कर दो जो मैयूर जी भी जब के पास इस तरह की कोई अप्लिकेशन लगाई जाती है तो मेरा यह मानना है कि उसको हो तकता है कि किसी भी तरह से शायद डिले करने की टैक्टिक खेली जाएगी तब जाकर वापस से लिटिकेशन की परिस्तिती कि मुझे 24 घंटे में इन लोगों ने निकाल तो दिया था अब मैं जब वापस से एप्लिकेशन लगा रहा हूं कि मुझे वापस ले लो तो वह वापस लेनी की मेरी जो एप्लिकेशन है उस पर यह त्वरित मिर्नाई नहीं ले रहे हैं और इसलिए देर विल भी अगें सम डाइरेक्शन कमिंग फ्रॉम द्रॉप्रीम कोट देड़ कि इसको आप किसी तरह से डिले किया जाए ताकि यह जो मॉंसुन सत्र है वो शायद खतम हो जाए तब तक अब यह यह जो भी परिस्थितियों की हम बात करते हैं अगर हम जो मारा में मुद्दा है राहूल गांधी को लेकर तर आज की तारिक में गांधी यह जो नाम है जो father of the nation महात्मा गांधी को भी touch करता हुआ यह नाम है तर परिस्थितियां यह है कि आए दिन आए दिन सडकों पर कहीं भी यह openly कहीं भी महात्मा गांधी जी का जिनका पुरा विश्व इज़त करता है किताबों में जब हमें इंडिपेंडन्स की लड़ाई के बारे में उनसे पहला नाम हमको महात्मा जी का महात्मा गांधी जी का पापु जी का बुला जबता है आज क्या इमेज कर दिए उनकी आप नातुरां में गोड़से को गोड़से जी करके बुलाते हैं ओपन ली जिनोंने उनका मर्डर किया है और आपकी MP उनको जो गोड़से को बात है इस अरे हितेश जी नहीं मैं याद दिला दू आपका गॉर्नर आख के कहता है कि गांधी के पास बिगरी ही नहीं थी कि अभी तो है यहां पे भृले साहब ने क्या कहा गांधी जी माता जी के बारे में अभी की बात है जिन को बोलते हैं मोदी जी की हमारी तो गुरु है बहुत गंस्ला यह है कि जैसे बाबरी मस्धीद का जब तक वह को डिसीजन नहीं आया था तो यह जुतने भी लोग इनवाल्व थे एल के अडवानी जी सी के लेकर हर कोई जो पाबरी द्वन्स में इनवाल्व था शुरुवात में जब कि कोट में मैटर जजमेंट में थी तब तक कोई लेने जा रहा था कि हमने किया है यह जैसा ही व्लेक्ट आ गयां तब च्रेडिट लेना चला जला जाते कि हमने तोड़ा था यह that a only because a case is not five अगर घंधी परिवार में से हमने अगर हम बात करें सोनियां गांधी कि सोनिया गांधी को जो राहूल गांधी की माता को आपने कितनों ही बार टारगेट किया है कितनी बार नहीं बोलने जैसी इटालियन गुडिया बोल दिया कभी-कभी या आप इटली को अरे आपके आपके यहां की बहु है आज पाकिस्तान से वह एक जो और वहां से अपने बच्चों के साथ पबजी खेलते-खेलते यहां पहुच गई तो एक अलग परिस्तिती की बात चल रही है पाकिस्तानी ओरत के लिए और ये आपके प्रधान मंत्री जो आपके देश के प्रधान मंत्री इटाली से अगर किसी को शादी करके यहां पे लेकर आए हैं तो उस इक सार्वाजयनिक जीवन में पॉलिटीक्स में हैं लेकिन कभी किसी ने केश नहीं पाइल किया, क्यूँ, क्यूंकि मैं यह सुमझता हूं कि राहूल गांदी या उनका परिवर है वो कही न कहीं एके उर पॉलिट है पॉलिडिक्स में प्राइड के हर चोटी बड़ी या ह और पॉलिटिकली भाषन बाजी में की हुई बात को लेकर आप यह नहीं कह सकते कि मैं तो जा रहा हूं कोड मेरी तो बदनामी हो गई अगर इसी तरह से सस्त्र के तौर पर हर बयान बाजी को लेकर कोट में जाने की बात आ जाएगी तो यह देश में इंडिपेंडेंडेंस जैसी कोई चीज नहीं रहेगी कोई भी आपके विरुद में बोलने का बोलने से दस बाल डरने वाला है और आप यही कर रहे हैं कि अगर हम यह चीज जो भी बोल रहे हैं तो आज आज ही जैसे मुझे अगर if I'm not mistaken आज का यह और एक कॉंट्रोवर्शेस स्पेट्मेंट जो चाहिद मीनाक्षी लेखी जी की तरफ से आया है कि आपको आपके सामने विपक्स के सामने एडी बेच दी जाएगी मतलब आप अब accept कर रहे हैं कि एडी अगरे आपके कहने पर और आपके इशारे पर कर रहे हैं तब काम यह बहुत गंभीर परिस्तिति यह देश के लिए किसी को अगर कोई criticism भाई opposition का काम है criticism का opposition की जिम्मेदार यह criticism आनदवर्दन जी मैं क्यूंकि opposition गुजरात में भी खतम हो चुका है मैं यह बता दू कॉंग्रेस भी डरके मारे कहो या किसी भी परिस्तिती भी लेका हो आज हमारे यहां गुजरात में एक बहुत ही डेंजर एक प्रशना चल रहा है जिसके लिए opposition भी न उस लौके तहले सिर्फ दो लाग सित्ते रहें तीन लाग से भी कम बच्चे एड्मीड हो रहा है नौ लाख बच्चों को इन्होंने या तो प्योल दिया है कि आप घर बेटो या रिपीटो आपको फर्स टेंडेट में अगले साल में एड्मीशन दिया जाएगा अब वेस्टेट लाइफ ओफ नाइन लैक चिल्डरन ऑफ गुज्राथ एक ऐसा सिर्फ लॉव लेकर क्योंकि लेकिन अपोज नहीं हुआ है यह लोग को किसी नहीं किया है और क्योंकि अपोज नहीं किया गया है अब वह है कि ग्रूप ऑफ पैरेंट्स और बिफोर दा पूरे देश में माहल इस तरह का है सर कि अपोजिशन को जो अपनी जिम्मेदारी निभानी है वो नहीं निभाएंगे हमने मैंने तो कई बार मैंने एक दो लोगों से कुछ इस पुद्धे पर बात की है तो उन्होंने कहा है कि अब राहूल गांधी के के केस के बाद तो ए मैं यह मानता हूं कि आज आज एक बार फिर से इसली बार भी बहुत बार यह चीज़ हुई है आज एक बार फिर से यह वर्डिक्ट की तरफ से आया है एक विश्वास एक ध्रोसा जो न्याय तंत्रा पे इस देश का नागरिक लगा कर रखता है जो हम जब यह कहते हैं कि I'll वह भी आज बहस में चली कि वह अल्मोस्ट पीरेट ऑफ टू मन्स विच्टू किन है को यह सब जो परिश्थितिया जिसके वाज़े से विलंपित हुई परिश्थितिया लेकिन नियाय हुआ आज बैलेंस हुई आज वाइनार की जो जनता है जिनका डिप्रेजेंटेशन नहीं हो रहा था अभी तक वह कहीं न कहीं डालेंस सिट्यूएशन हुई अरे किसी ने अगर गलत किया है तो लेट बैट भी डिसाइड़ वाइदी फाइनल कोड और इस देश की फाइनल कोड जो है वह सुप्रीम कोड है लेकिन जब तक सुप्रीम कोड अपना वर्डिक न बन रहे और हो सकता है तब तक पुर्ने एज देखते हुए पुरनेश मोडी जी की तो अब तक यह अगर डिले ऐसी ही चलता रहा तो पुरनेश मोडी जी तब तक साज्छ कंप्रूमाइज कर ले या यह कह ले कि आप नहीं लड़ना है जब तक पार्टी में था या सब चल